दोस्तों नमस्कार। आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कि गेहूँ की शानदार आवक के के बाद भी गेहूँ के दाम रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। सरकारी आंकड़े क्या कहते हैं, मंडी के व्यापारी क्या कहते हैं, जानिए रिपोर्ट। दोस्तों नमस्कार। यदि हम सरकारी आंकड़ों के माने तो अक्टूबर महीने में अभी तक औसत गेहूँ के भाव देश में आठ प्रतिशत और अधिक ऊँचे हो गए हैं, जबकि फ्लोर मिल गेहूँ की खरीदी के लिए दस प्रतिशत तक का ऊँचा का भाव बता बता रहे हैं। केंद्र सरकार के कृषि मंत्रालय के नियंत्रण की एक संस्था की वेबसाइट एग मार्केट डॉट नेट के आंकड़ों के अनुसार देश में एक से तेईस नवंबर के दौरान गेहूँ की कुल आवक सात दशमलव चार आठ लाख टन हुई, जो कि पिछले तेरह वर्षों में सबसे अधिक बताई जा रही है। पिछली बार इतनी आवक नवंबर सन 2009 में हुई थी और उस समय आठ दशमलव दो सात लाख टन की आवक हुई थी, जो इस साल सात दशमलव चार आठ लाख टन की हो गई है। एगमार्क नेट के आंकड़ों के अनुसार देश की विभिन्न मंडियों में औसत भाव इस समय पच्चीस सौ अड़तीस रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है, जो 19 अक्टूबर को तेईस सौ उनचास रुपये प्रति क्विंटल था, जो बढ़कर अब पच्चीस सौ अड़तीस रुपये प्रति क्विंटल हो गया है। जबकि नवंबर महीने में दैनिक गेहूँ की आवक लगभग तीस हज़ार टन के से ऊपर हो रही है। कुछ आ, आटा मिलों की के मालिकों से बात करने पे पता लगा कि उन्होंने कहा कि हम अक्टूबर महीने में की शुरुआत में मिल क्वालिटी का गेहूँ सत्ताईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के भाव से खरीदे खरीद करते थे। इसकी तुलना में इस समय गेहूँ का भाव बढ़कर लगभग तीन हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल का हम अदा कर रहे हैं। इस प्रकार एक महीने में लगभग तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव बढ़े हैं। ग्राहक मामलात मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में होलसेल और रिटेल भाव प्रति क्विंटल अट्ठाईस सौ इकतीस दशमलव नौ दो और तीन हज़ार एक सौ इकसठ रुपये चल रहे हैं, जो भाव एक महीने की तुलना में लगभग पाँच दशमलव एक तीन प्रतिशत और तीन दशमलव पाँच चार प्रतिशत अधिक चल रहे हैं। इन्हीं की आवक मतलब गेहूँ की आवक बढ़ रही है, परंतु व्यापारी या कंपनियों के कंपनी गेहूँ का स्टॉक कर रहे हैं और ये निश्चित बात है, इसके कारण ही भाव में वृद्धि हो रही है। केंद्र सरकार को इस समय कोई सख्त कदम उठाकर गेहूँ के का जो भी स्टॉक है, गलत ढंग से स्टॉकिस्टों ने स्टॉक किया हुआ है, उनके पास उनको मुक्त कराना जरूरी है, ऐसा मानना है कुछ लोगों का। दूसरी ओर केंद्रीय खाद्य सचिव संजीव चोपड़ा जी ने कहा है कि सरकार का फिलहाल कोई कदम लेने का प्लानिंग नहीं है और फिलहाल स्टॉक लिमिट लागू करने का भी कोई विचार नहीं है। सरकार द्वारा ओपन मार्केट सेल स्कीम के दौरान भी गेहूँ की बिक्री करने की फिलहाल कोई योजना नहीं है, परंतु सरकारी सूत्रों का कहना है कि सरकार जनवरी महीने तक यदि भाव बढ़ता रहेगा तो फिर थोड़ा स्टॉक मुक्त करने की संभावना भी दिखाई दे रही है।
दोस्तों, कुछ मिलर्स ने ये का ये भी कहा है कि यदि सरकार द्वारा फिलहाल कोई कदम नहीं उठाया जाता तो दिसंबर महीने में गेहूँ के भाव और बढ़ जाएँगे और सरकार के हाथ में कोई बा, की बाजी धीरे धीरे निकल जाएगी। गौरतलब है, देश में गेहूँ की आवक नवंबर महीने में तेरह वर्ष की उच्चतम ऊंचाई पहुँचने के बाद भी गेहूँ के औसतन भाव में लगातार तेजी दर्ज हो रही है। इसका पूर्व आकलन विश्लेषण हमने सबसे पहले दिया था फसल आने से पहले। गौरतलब है, उन्नीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के का, का गेहूँ अब जो बाजार के आंकड़े कह रहे हैं उसमें ज़बरदस्त बेताशा तेजी दर्ज हुई है। दोस्तों, ग्रेन्स, मक्का, बाजरा, गेहूँ, तिलहन, दलहन, कपास, गवार सीड, इन सभी की विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और तो आप इसको सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि देश दुनिया की खबर आप तक सबसे पहले पहुंचाई जा सके। दोस्तों, आपको याद होगा दलहन में चना और तुअर, उड़द, मूंग, इस पे हमने सबसे पहले आपको अवगत कराया था। ग्रेन्स के अंदर गेहूं, मक्का, बाजरे में तेजी की अग्रिम विश्लेषण हमने आपको सबसे पहले पहुंचाई थी। मसालों में जीरा, धनिया, लाल मिर्च, काली मिर्च के विश के बाजार भाव और बाजार की खबरें हम आपको सबसे पहले देते हैं। साथ साथ सोना, चांदी, कच्चा तेल, लोहा, कोयला, इन सभी के ऊपर भी देश के विभिन्न हिस्सों की जानकारियाँ अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों से आपको लगातार रूबरू कराते हैं। देश का पहला चैनल बयालीस कमोडिटीज़ पाँच मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण आप तक पहुंचाता है। All the very best, good luck, happy trading.